आज हम बात करने वाले हैं दमजीशन कार्ड के चक्राज के बारे में और उनसे जुड़े हुए एडवाईजिस के बारे में ये कार्ड तीन चक्राज को रिप्रेजेंट करता है क्राउन चक्रा, अजना चक्रा और पाम चक्रा जो क्राउन चक्रा होता है वो डिवाईन लाइट, अनलाइटनमेंट और विज्डम की बात करता है अजना इंस्ट्रक्शन की बात करता है, थिंकिंग की बात करता है, वीज्वालाइशन की बात करता है और creativity की बात करता है, palm chakra creation की बात करता है, action की बात करता है, और expression की बात करता है, यह सारी चीजे combination है, magician का, magician को जब तक ज्ञान नहीं मिलेगा, उसको जब तक ज्ञान या उसको बुद्धी नहीं आएगी, wisdom नहीं आएगी, तो चीजे कैसे create करेगा, अजना के बिना वो सोच नह नहीं कर सकता, वो visualize नहीं कर सकता, उसके दिमाग में creativity की भावना नहीं आएगी, उसके बाद palm chakra की बात करें, तो बिना creation के, वो अधूर आई तो है, सारी चीजे एखटी होगे, अगर वो create नहीं कर पा रहा, तो वो action को represent करता है, expression को represent करता है, अगर आपके साथ यह सारी कमि चल रही है, या इन में से कोई भी कमी चल रही है, तो कई ना कई तीनों चक्राज में कोई ना कोई inactive है, या चक्रा के webs में कुछ गंदगी भरी हुई है, या चक्रा clean नहीं है, तो कुछ भी आप reason मान सकते हैं, तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, crown chakra पर meditation करनी है, और third eye chakra पर भी meditation करनी है, और उसके बाद जब meditation हो जाए, अपना जो हाथ है, उन हाथों को रब करके आपको bless करना है सब को, जो गरीब लोग हैं, जो under privilege लोग हैं, उनको आपको bless करना है, संसार को blessing देनी हैं, तो कही ना कहीं आप spiritual तरीके से लोगों से जड़ जाते हैं, उस जाप कर सकते हैं, ज्यान से related जाप, ज्यान से related जो भी आपके धर्म में आपके देवी देवता जिनको भी आप मानते हैं, उनकी आप जाप कर सकते हैं, आपको spiritual books पढ़नी चाहिए, गुरू होते ना, अध्यात्मिक गुरू, spiritual गुरू, तो उनकी शरण में रहना चीधे, उनसे आपको मिलते जुलते रहना चीए, उनसे एड़वाईज और उनसे ब्लेसिंग्स लेते रहने चीए, तो आपको एक टीचर भी डून सकते हैं, गुरु भी डून सकते हैं, गाइड भी डून सकते हैं, आपको विनमरता की साधना करनी है, आपकी जो प्रॉफिट है या आपकी जो income है, उसका 10% आपको दान देना है, आपको गरीबों की सेवा करनी है, जो इनोसेंट लोग हैं, या जो बच्चे हैं, जो मासूम हैं, जो अपनी बुद्धी खुद यूज नहीं कर सकते, या जो अभी बुद्धी को यूज नहीं कर पा रहे हैं, तो उन लोग की आ चक्रा और थर्ड आई चक्रा के बीच में पड़ी ही रहती है, यानि हमारी थर्ड आई चक्रा के ऊपर कहिना कई ego होती है, जो हमें crown चक्रा तक पहुचने नहीं देती, इसको आपको समझना पड़ेगा, ego खतम करने के लिए सबसे पहली बात आपके हिर्दे में करूना आन हैं, इनके क्या results निकलने वाले हैं, ऐसे करके जो चीज़े आपको self-realization करा हैं, या जो अपने गलतियां करी हैं, उन गलतियों को देखना कि क्या है, मैंने सही में सही करा, जिनको मतब मैं मानता था कि मैंने अपने भलेक ले करा है, कहीं इससे किसी और का नुक्सान तो नह कहीं, आपको थोड़ी deep meditation करनी पड़ेगी, या deep thinking करनी पड़ेगी, लेकिन crown chakra पर और third eye chakra पर focus करके आपको अपनी करुणा को मन से बाहर create करना है, निकालना है, और उसको देखना है कि मैं कितना ज़्यादा करुणा मैं हुआ हूँ, या नहीं हुआ हूँ, तो ये सारी आपको जो भगवान ने दिया है, उसके लिए आपको कृतग्य होना बहुत जरूरी है, देखिए अभी भी ego की बात हो लिए कहीं ना कहीं, जब आप अपने कृतग्यता भगवान को देंगे या nature को देंगे, मैं भगवान का मतलब nature भी मानता हूँ, mother earth भी मानता हूँ, इन कहीं ना कहीं जब आप future में देखेंगे या future में जब आप अपने जीवन को पीछे जाग के देखेंगे, कहीं ना कहीं वो गलतियां वो जो आपको नहीं मिला, उसी ने आपका जीवन बनाया होगा, जो एक भौत अच्छे लावल पर पहुँछ चुका होगा, तो यह सब के कारण ही बनते हैं, जो आप बनते हैं, इसके बाद अपने स्किल्स को आपको अपडेट करना है, नए नए चीजे सीखिए और नए ने टास्क को अपने हाथ में लीजिए, इससे क्या होगा आपका जो पाम चक्रा है वो एक्टिवेट होगा आपका थर्ड आई चक्रा जो है एक्टिवेट होगा आपके अंदर से डर बाहर निकलेगा और आप नहीं चीजे कर पाएंगे देखिए कभी भी अपनी क्रेटिविटी को छोड़िये मत अपने स्किल्स को हमेशा अपडेट करते रहेंगे तो आप जमाने के साथ चल सकते हैं नहीं तो आप पीछे रह जाएंगे मैंने पिछले वीडियोस में बोला था आपको रुका हुआ पानी और रुका हुआ इंसान सड जाता है उसमें कीडे पड़ जाते हैं इस चीज का हमेशा दियान रखना अपने हाथों से गरीबों की सेवा कीजिए उनको खाना दीजिए जितना ज़्याद हो सकता है सेल्फ स जाहित कीजिए कि आपको और पेड़ उगाने है तो आप एक बहुत बड़ी टीम बनाने की कोशिच कीजिए और मदर अर्थ को कहीं न कहीं ग्रैटिटीवड दीजिए कि आपको एक इंसान बनाया और एक इंसान ही है जो पेड़ बो सकता है वैसे एक काम जानवर भी कर सकत है बीज डालके लेकिन उसके कर्मा में वो चीज़ें नहीं जुड़ती लेकिन आप मदर अर्थ की हैल्प के लिए उसको ग्रैटिवड देने के लिए आपको मदर अर्थ की भी हेलप करनी पड़ेगी और वो पेड़ बोके भी हो सकती है तो जो भी रिजन जिससे आप आप आपको लगता है कि शायद आप Mother Earth को help कर सकते हैं, नेचर को help कर सकते हैं, वो सारे काम कीजिए, तो आपके चक्राज में आपको काफी फर्क महसूस होगा, और meditation तो हर चीज का इलाज है ही, लेकिन केवल meditation से कुछ नहीं होता, यह दोनो चीजे एक साथ बहुत जरूरी है, action और